पूचर मेकर कंपणी को पांच महने से उपर का वक्त हो चुका है और अब वो वक्त भी आ चुका है जब फूचर मेकर कंपणी के सीमडी रादेश याम जी जिनको फूचर मेकर कंपणी के सभी डिस्ट्रिबूटर्स चाहे वो छोटे हूँ या बड़े हूँ बगवान का दर्जा दे दिया है उन्होंने वो अब बाहर आने वाले हैं और इस बार ऐसा जरूर होगा सायद आपको बाहर की आबो हवा देख करके भी ऐसल लग रहा होगा क्योंकि अब बाहर का माहौल काफी चेंग हो चुका है अब सभी लोग कंपनी के बारे में पॉजिटिव न्यूस ही देने लागे है और ऐसा इसलिए भी हुआ है क्योंकि रेड़ी सर ने कुछ जिनों पहले ही सोसल मीडिया पर एक बहुत बड़ी अपडेट और एक पॉजिटिव अपडेट पीडियक को ले करके दी थी तो अब बड़े लीडर्स भी हैं जो कंपनी के बारे में पॉजिटिव ही बोल रहे हैं तो अब गबराने की जरूरत नहीं है जल्दी है सब कुछ ठीक हो जाने वाला है रादेशाम जी के पिता जी का भी यही कहना है कि वे सभी लोग रेडिसर के टच में लगातात बने हुए हैं और अब सब कुछ जल्दी ठीक हो जाएगा हाला कि वक्त तो काफी लग चुका है पर सब कुछ ठीक होते हैं इनसान बीती बाते भूल जाएगा लीडर्स भी रेडिसर के कॉंटेक्ट में हैं और उन सभी का कहना है कि 15 मार्च तक रादे शामसर बाहर आ जाएंगे अब हम सभी जीत की और बढ़ चुके हैं और 15 मार्च तक हमें जीत मिल भी जाएगी बस थोड़ा सा वक्त और थोड़ा सा सबर रखिए दोस्तों 15 मार्च तक सब कुछ ठीक हो जाने वाला है और चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि आपको सभी अप्डेट्स फ्यूचर मेकर कंपणी को लेकर के मिलती रहें धन्यवाद